Very good morning everyone, once again welcome to Unacademy BPSC। आप सभी का स्वागत है अपने यूट्यूब चैनल पे। Current affairs अपडेट्स में हम सब हैं और 28th ऑफ फरवरी आज के इस session में देखने वाले हैं नेशनल इंटरनेशनल अफेयर्स पे आधारित ढेर सारे महत्वपूर्ण सवालों को जो अपकमिंग एग्जाम्स के लिए बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है। ओके, तो जितने भी बच्चे क्लास से जुड़ चुके हैं सभी का स्वागत है। एक बार जल्दी जल्दी से आप लोग session को लाइक कर लो और अपने सभी दोस्तों के साथ क्लास को शेयर कर दीजिए। आ, क्या हाल है, कैसे हैं आप सब? Good morning, good morning Sangeeta, Reshu, Anjali, Anushka, Prem, Seema, Ankita, Arvind, Suraj, Shilpi, Subhash, Sudha. List बहुत लंबी है, सभी बच्चों का बहुत बहुत स्वागत है। Good morning to all of you. Riya very good morning, Abhishek, Priyanka Pandey ji, सभी का स्वागत है। गुड मॉर्निंग बालक। तो चलिए जल्दी से आज के session की शुरुआत करते हैं और फटाफट से हम लोग देखते हैं ढेर सारे महत्वपूर्ण सवालों को जो अपकमिंग हमारे एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट है, है ना। बिहार सहित नेशनल इंटरनेशनल इवेंट्स पे आधारित सभी सवालों को जल्दी जल्दी से हम लोग कवर करते हैं। साथियों session की शुरुआत हम लोग करेंगे थॉट ऑफ the day के साथ है। और थॉट ऑफ the day में जो आज का थॉट है साथियों वह है कि बीता कल हमारे पास नहीं है, लेकिन जीतने के लिए आने वाला कल हमारे पास है। जी हाँ साथियों, जो कल बीत गया वो हमारे पास नहीं है, लेकिन जो आ, अपने अपने करियर को बनाने के लिए, लेकिन हमारे पास आने वाला कल है। यानी कि जो समय बीत गया है उसके बारे में चिंतित होने की आवश्यकता नहीं है। आज और अभी इस पल से हमें ये प्रण लेना है, इसे सुनिश्चित करना है कि अब जो वक्त मिलेगा उसको अपने करियर पे, अपने आने वाले समय के लिए बेहतर बनाने में लगाना है। तो साथियों इसी थॉट के साथ हम लोग session की शुरुआत करेंगे और हर दिन की तरह क्लास की जो शुरुआत होगी, है ना, जो session की शुरुआत होगी वो थॉट ऑफ the day के साथ तो हो गया। अब हम लोग आएंगे क्विक रिवीजन पे और अगले कुछ ही मिनटों में देखेंगे उन सभी प्रश्नों को जो आपने कल के क्लास में बनाया है। हाँ चलिए, बहुत बहुत स्वागत है सभी बच्चों का। तो क्विक रिवीजन के साथ हम लोग जल्दी जल्दी से session की शुरुआत करेंगे और चलिए लौटते हैं हम लोग क्विक रिवीजन पे और कल के सभी महत्वपूर्ण प्रश्नों को देखते हैं। चलिए तो रेडी हो सभी लोग क्विक रिवीजन के लिए? क्विक रिवीजन के लिए बिल्कुल तैयार हो जाओ। हाँ, अगले पांच मिनट के अंदर सभी सवालों को जल्दी जल्दी से देखना है, है ना।
गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग, स्वागत है सभी का। चलिए पहला सवाल कल के सेशन का जो आपने बनाया था, OECD services trade restrictiveness index policy trends up to 2023 report के अनुसार, जारी रिपोर्ट के अनुसार भारत 50 देशों की सूची में किस स्थान पर है और इस इंडेक्स में सबसे ऊपर कौन है? तो साथियों इस प्रश्न का जो सही उत्तर था, इंडिया 47th रैंक पे है, जापान पहले नंबर पे है, यानी कि B is absolutely right answer. जल्दी जल्दी से कमेंट करना। गुड मॉर्निंग, स्वागत है सभी बालकों का। अगला सवाल फिर से आपके सामने है, आईआरसीटीसी के पहल के तहत बाबा साहब भीमराव अंबेडकर टूर पैकेज संचालित करेगा। साथियों पूछा जा रहा है कि किस पहल के तहत इसकी शुरुआत करी जा रही है। देखो अपना देश और बाबा साहब भीमराव अंबेडकर के जीवन से जुड़े हुए तमाम स्थलों को इस जो टूर पैकेज है उसमें शामिल किया जाएगा, उसकी यात्रा कराई जाएगी, है ना। लगभग सात से आठ दिनों तक चलने वाला प्रोजेक्ट। आगे बढ़िए, अगला सवाल था, पर्यावरण संरक्षण के लिए यूथ ट्वेंटी इंडिया समिट का आयोजन मेजबानी कौन करेगा? It is propose to be host by which of the following. तो साथियों इसका आयोजन किया जाएगा महाराज सयाजी राव विश्वविद्यालय वडोदरा के द्वारा, जो कि गुजरात के अंदर स्थित है। आगे सवाल देखोगे, सभी प्रश्नों को जल्दी से देखेंगे, क्विक रिवीजन है और यहाँ पे अपना मेंटल एक्सरसाइज करना है आपको जल्दी जल्दी से। हाँ ग्रेट। जर्मनी के चांसलर कौन है साथियों, जो भी भारत के दो दिवसीय यात्रा पे आए थे? तो Olaf Scholz is correct answer. जल्दी जल्दी से सवालों को देखते चलो। छत्तीसगढ़ के नौवें राज्यपाल के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? छत्तीसगढ़ के नौवें राज्यपाल Vishwabhushan Harichandan is correct answer. आगे देखिएगा, 20 फरवरी 2023 प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना तो कितने साल पूरे हो गए हैं? तो साथियों इस प्रोग्राम को 2009 में शुरू किया गया था और इसने चार वर्ष अपना पूरा कर लिया है। बहुत बेहतर, बहुत बेहतर, वेरी गुड। आगे देखेंगे, किस राज्य में 23-24 फरवरी 2023 को पांचवें प्रोग्रेसिव समिट का आयोजन किया गया है? प्रोग्रेसिव समिट का आयोजन इन्वेस्ट इन पंजाब प्रोग्राम की शुरुआत साथियों पंजाब के अंदर हुआ है और विदेश मंत्रालय व Pune international centre for centre द्वारा किस शहर में सातवें एशिया आर्थिक संवाद का आयोजन किया गया है? कानपुर, पुणे, देहरादून या गांधीनगर? तो इसमें किसी भी प्रकार का संदेह नहीं रहेगा, Pune is absolutely right answer. आगे देखिए, किसने हाल ही में Modi a global order in flux नामक पुस्तक को लॉन्च किया है? तो इस पुस्तक को लॉन्च किया गया साथियों जेपी नड्डा, जो कि बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, उनके द्वारा लिखा गया है, एस जयशंकर देश के विदेश मंत्री के द्वारा। तो दोनों जानकारी अपने पास रखेंगे। अगला सवाल फिर से आपके सामने होगा, सीआरपीएफ केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल ने अपना चौरासीवां स्थापना दिवस समारोह किस राज्य के बस्तर जिले में आयोजित किया है? तो साथियों बस्तर जिला बड़ा फेमस है और ये उग्रवाद के लिए फेमस है। कई तरह की इस तरह की घटनाएं आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा जो कि छत्तीसगढ़ में पड़ता है। आगे बढ़ोगे, किसने E Y entrepreneur of the year 2022 के रूप में सम्मानित किया गया है? तो ई वाई 2022 के तौर पे एंटरप्रेन्योर ऑफ द ईयर के तौर पे साथियों सम्मानित किया गया सज्जन जिंदल को, जेएसडब्ल्यू के फाउंडर हैं। किस मशहूर क्लासिकल डांसर का पचासी वर्ष की उम्र में निधन हो गया है? मोहिनीअट्टम से संबंधित थी कनक रेले और इनका निधन हो गया है। किस फुटबॉल खिलाड़ी ने सेवानिवृत्ति की घोषणा करी है? अंतर्राष्ट्रीय फुटबॉल से खुद के रिटायरमेंट की घोषणा कर दिया है इसमें सर्जियो रामोस ने, जो कि Real Madrid Spanish football club से खेलते थे। आ, ओके, अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस, अगला प्रश्न आपके सामने है। अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? जल्दी से देखिएगा प्रश्न को। ग्रेट, हाँ तो साथियों प्रत्येक वर्ष मातृभाषा दिवस जो है ये 21 फरवरी को मनाया जाता है and B is absolutely right answer. सागर परिक्रमा के तीसरे फेज का अनावरण किस केंद्रीय मंत्री ने किया है? तो जिस मंत्रालय से संबंधित होगा भारत में मत्स्य पालन, पशुपालन और सागर से संबंधित मैरीटाइम मिनिस्टर जो है साथियों वो है पुरुषोत्तम रूपाला। तो C is absolutely right answer. हाल ही में इंटरनेशनल क्रिकेट में सबसे तेज पच्चीस हजार रन पूरा करने वाले दुनिया के पहले बल्लेबाज कौन हो गए हैं और दुनिया के छठे बल्लेबाज कौन हैं? तो साथियों सबसे तेज विराट कोहली ने पच्चीस हजार रन पूरे कर लिए हैं। सचिन के बाद दूसरे भारतीय हो गए हैं। लिबर्टी ग्लोबल पीएलसी ने शेयर रिवाइवल पर दाव लगाते हुए वोडाफोन ग्रुप पीएलसी में कितना प्रतिशत शेयर अपना परचेज करने का, रिपर्चेज करने की घोषणा करी है? तो राइट आंसर इज ऑब्वियसली 4.9 परसेंट। दोनों कंपनियों ने हाथ मिला लिए हैं। उस बैंक का नाम बताओ जिसने हाल ही में soft cell technology global private limited में अपने 9.9 प्रतिशत हिस्सेदारी को 9.94 करोड़ रुपीस में बेचने के लिए वो तैयार हो गया है। तो एक आईटी सॉफ्टवेयर कंपनी है जो कि मुंबई बेस्ड है और उसमें एचडीएफसी बैंक अपना शेयर बेचने के लिए तैयार हो गई है। अगला सवाल, उस कंपनी का नाम बताइए जिसने हाल ही में 2023 में कोलैंड लॉन्च किया है और सह उधार के लिए भारत का पहला पूरी तरह से स्वचालित एस्क्रो प्रबंधन करता है। तो साथियों वह है cash free and A is correct answer. आगे बढ़िए, अगला सवाल फिर से है और अंतिम प्रश्न है रिवीजन का। किस बैंक ने हाल ही में एक यूरोपीय बैंक बीएनपी परिबास के साथ, जो कि फ्रांस फ्रांस का बैंक है, हस्ताक्षर किया है भारत में परिचालन करने वाले यूरोपीय उद्यमों और यूरोपीय संघ में भारतीय कंपनियों की वित्तीय जरूरतों को पूरा करने के लिए सहमति बताई है? उस बैंक का नाम क्या है? तो साथियों वह बैंक है ICICI bank and option number C is right. चलिए, तो ये था क्विक रिवीजन और क्विक रिवीजन में आपने सभी प्रश्नों को बनाया। आप हमें कमेंट करके बताइएगा कि आपने क्विक रिवीजन में कितने सवालों को सही किया है। सभी बच्चे कमेंट करके बताइए अपना अपना। देखते हैं कि आपका स्कोर कैसा है। 20 में से 20 सही होना चाहिए कम से कम। 20 में से 20, आउट ऑफ 20 में 20 आपके सही होने चाहिए। सबने कर लिया?
और एक बार session को लाइक तो करो फटाफट से और शेयर कर दीजिए अपने सभी साथियों के साथ, इवन अपने स्टेटस में एक बार लगा दो। एक मिनट से भी कम समय है और हम लोग वापस लौटेंगे अपने session में। चलिए ग्रेट। हाँ, आउट ऑफ ट्वेंटी में ट्वेंटी कर रहे हो, मतलब सच सच बता रहे हो ना, <laughs> चीटिंग तो नहीं कर रहे हो ना, क्या बात है। चलिए अब वापस लौटेंगे हम लोग आज के नए प्रश्नों पे, नए नवेले सवालों पे, और देखने वाले हैं नेशनल इंटरनेशनल इवेंट्स पे आधारित ढेर सारे महत्वपूर्ण प्रश्नों को। तो सभी बच्चे तैयार हो? बिल्कुल ग्रेट। हाँ सर, एनसीईआरटी एनसीईआरटी का कोर्स आ रहा है अनअकैडमी प्लस पे और बहुत ही बहुत मजेदार कोर्स है, केवल इकोनॉमिक्स नहीं सभी विषयों का कोर्स आ रहा है। हाँ, तो अच्छे से वहीं पे पढ़ लेना, मार्च में ही वो कोर्स आ जाएगा। चलिए बहुत बहुत स्वागत है सभी का। अब हम लोग आज के नए प्रश्नों की शुरुआत करेंगे साथियों। 28 फरवरी बिहार सहित current affairs को देखने वाले हैं। हाँ चलो, तो session की शुरुआत और पहला सवाल आपके सामने होगा आज के क्लास का। पहला प्रश्न, जल्दी से सवाल को पढ़ें, बनाने का प्रयास करिए। ग्रेट साथियों, पहला सवाल है, आईसीसी टी ट्वेंटी विश्व कप 2023 की ट्रॉफी किस टीम ने जीत लिया है? बता, बार बार वही टीम जीत जाता है। <laughs> तो साथियों, आईसीसी टी ट्वेंटी विश्व कप को जीत दर्ज करने वाली जो टीम है उसका नाम क्या है? And right answer is obviously Australia ने दक्षिण अफ्रीका को 19 रनों से पराजित कर दिया है। ओके, और ऑस्ट्रेलिया जो है स्टूडेंट ये छठी बार, सिक्स्थ टाइम विजेता बना है। आईसीसी विश्व कप जो इस बार आयोजन हुआ था साथियों, महिला आईसीसी विश्व कप, ये दसवां संस्करण था। और आप अनुमान लगाइए कि एक ऐसा देश जिसने 10 में से 6 टूर्नामेंट खुद ही जीत लिया है, समझ लो। एंड आईसीसी विश्व कप के बारे में और भी हमें जानकारी रखनी कि इसका आयोजन कहां पे हुआ। तो साथियों, इसका आयोजन हुआ था दक्षिण अफ्रीका में और न्यूलैंड्स स्टेडियम का नाम है, न्यूलैंड्स ग्राउंड में हुआ था, जो कि केप टाउन में पड़ता है। हाँ, साउथ अफ्रीका में केप टाउन शहर के अंदर इसका आयोजन हुआ था। तो ऑस्ट्रेलिया लगातार, हाँ सॉरी दसवीं संस्करण नहीं था, माफी चाहूंगा इसके लिए, आठवीं संस्करण है और आठवीं संस्करण में छह बार ये जीत दर्ज कर लिया है। इसको थोड़ा करेक्ट कर लेना, एट्थ एडिशन था और इसमें छह बार अफ्रीका ये विजेता बन गया है। आगे बढ़िए, अगला सवाल आज के session का।
अगला प्रश्न होगा, और यहाँ पे आप देख सकते हैं इस पूरे आ, इनकी विजेता टीम जो Australia ICC T twenty world cup जीत गया 2023 साउथ अफ्रीका में, जिसका आयोजन चला था। पूछा जाएगा एग्जाम में आयोजन कहाँ पे, बता देना, और वो तमाम बातें जिसको हम लोगों ने कहा है वो सब यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है, वही बातें यहाँ पे लिखी हुई। अगला सवाल फिर से आपके सामने होगा, एलसीए तेजस पहली बार भारत के बाहर कौन से अंतर्राष्ट्रीय उड़ान अभ्यास में भाग लेगा? लाइट कॉम्बैक्ट एयरक्राफ्ट है एलसीए। हाँ साथियों ध्यान देना, लाइट कॉम्बैक्ट एयरक्राफ्ट तेजस जो है भारत के बाहर पहली बार जा रहा है किसी अभ्यास में भाग लेने के लिए। प्रश्न आपसे है कि वह कौन सा अभ्यास है जिसमें यह शामिल होने जा रहा है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है अभ्यास डेजर्ट फ्लैग। हाँ, इसका आयोजन हो रहा है स्टूडेंट यूएई में, यूनाइटेड एमिरेट्स, अरब इमिरेट्स में इसका आयोजन चल रहा है। और इसका आयोजन जिस स्थल पे चल रहा है स्टूडेंट उसका नाम है अल दहफरा एयरबेस। हाँ, उसमें ये शामिल हो, होने के लिए चल दिया है भारत की ओर से। और इसके संदर्भ में और भी कई सारी जानकारी है, आप देख सकते हैं ये पूरी टीम है जो भारत की तरफ से गई है। इसमें टोटल एक सौ दस, वन वन टेन वायुसेना के योद्धा है, वायु सैनिक इसमें शामिल है पूरी टीम में जो लोग इस वर्ष जा रहे हैं। और इसके बारे में तमाम जानकारी देखो, मैंने क्या किया है ना, जितने भी एयरक्राफ्ट हैं जो इस वर्ष इसमें शामिल होने के लिए जा रहे हैं साथियों, सबके बारे में हमने कुछ ना कुछ जानकारी आपको यहाँ पे दे दिया है। हाँ, आप सब लोग क्या करिएगा, जब इसका PDF आप तक पहुंचेगा ना तो PDF में आप लोग इंश्योर करना अच्छे से एक बार पढ़ लेने का। हाँ, जैसे तेजस एयर सफर के बारे में क्या है, तो क्या है, उन्नीस सौ तिरासी में लाइट कॉम्बैक्ट एयरक्राफ्ट बनना शुरू हुआ था। 2001 में पहली बार तेजस आसमान में उड़ा। साइंटिस्ट डॉक्टर कोटा हरिनारायण और उनकी टीम ने इसको विकसित किया है। 2003 में प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी ने इस लड़ाकू विमान का नाम तेजस रखा था। 2007 में विमान पोतों के लिए तेजस फाइटर जेट बनाने की प्रक्रिया प्रारंभ हुई। तो इस तरह से तमाम इंफॉर्मेशन दिया गया है, आप सब लोग पढ़े पढ़ोगे ना इस डिटेल्स को, क्योंकि देखो अभी मैं पढ़ पढ़ के आपको कितना सुनाऊंगा। तो ये तो हो गया तेजस के बारे में। हाँ, उसी प्रकार से स्टूडेंट राफेल कब बना? राफेल 1932 किलोमीटर प्रति आवर के स्पीड से उड़ता है। अधिकतम जो इसका वेट है वो 24,500 किलोग्राम का होता है। एक बार उड़ान भरने पर यह 3700 किलोमीटर की रेडियस में हमला कर सकता है राफेल, जो कि अभी आपने फ्रांस से हमने खरीदा था, एग्जाम में सवाल भी आया था। उसी प्रकार से मिग 29 के बारे में जानकारी है, मिग 21 सुखोई के बारे में है, तेजस के बारे में है। तो आप सभी बच्चे इन सब एयरक्राफ्ट के बारे में अच्छे से नोट कर लेना। दैनिक भास्कर का जो न्यूज़पेपर है उसमें इस डिटेल्स को पूरा उसमें अच्छे से समझाया गया था, तो मैंने इस PDF में इसको डाल दिया है, है ना। आप लोग इसे अपने स्तर से जरूर से जरूर एक बार अच्छे से देख लेना।
क्योंकि हमारा काम इससे कम में ही हो गया, लेकिन चलिए आगे बढ़ेंगे स्टूडेंट। वही जानकारी है, 27 से 17 मार्च तक यह आयोजन चलेगा स्टूडेंट। और इसमें भारत के तरफ से 5 एलसीए तेजस और 2 सी ट्वेंटी ग्लोब मास्टर विमानों को इस अंतर्राष्ट्रीय जो अभ्यास हो रहा है उसमें शामिल किया जा रहा है, ठीक है। और इसमें student UAE, France, Kuwait, Australia, Britain, Bahrain, Morocco, Spain, South Korea और अमेरिका, ये सब भी भाग ले रहे हैं। यानी कि जो ये जो आयोजन चलने वाला है स्टूडेंट अभ्यास डेजर्ट फ्लैग 3, हाँ, ये बहुराष्ट्रीय अभ्यास है, यानी कि एक से अधिक देश इसमें शामिल हो रहे हैं। एक होता है बायलैटरल, मतलब दो देश उसमें शामिल होंगे, और एक होता है बहुराष्ट्रीय मल्टीलेटरल, जिसमें एक से अधिक देश शामिल होते हैं। इसमें एक से अधिक देश शामिल है, इसको आप देखेंगे। चलिए आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट है। एक बच्चा पूछ रहा है कि <laughs> टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया हुआ डिस्क्रिप्शन में, ऊपर में ही डलवा दिया हूं, वहां से ज्वाइन कर लेना। आप कहां से याद करते हैं सर? भाई पढ़ना पड़ता है, ऐसे कैसे याद होगा, काफी मेहनत करनी पड़ती है। आगे सवाल है कि पहली सॉरी भारतीय पहलवान अंकित गुलिया ने 25 फरवरी को मिस्र के अलेक्जेंड्रिया में इब्राहिम मुस्तफा रैंकिंग श्रृंखला में कौन सा पदक अपने नाम कर लिया है? इन्होंने कौन सा पदक अपने नाम कर लिया है? तो साथियों इन्होंने रजत पदक, सॉरी रजत भी नहीं, कांस्य पदक, ब्रॉन्ज मेडल अपने नाम किया है और आप इनसे यहां मिल सकते हैं। ओके, भारतीय ग्रीको रोमन पहलवान है अंकित गुलिया, 25 फरवरी को इस ये आयोजन हुआ था, 19 वर्षीय हैं और इन्होंने फाइनल मुकाबले में किर्गिस्तान के नुर्जीगित कैनेसबेक उल्लू को 9-0 से पराजित कर दिया है। 67 किलोग्राम वर्ग में स्टूडेंट ये ओलंपिक चैंपियन अब्दुल गरोही को चोट के कारण कांस्य पदक मैच से हटने का फैसला लिया गया था। ये तमाम बातें तो देखो इसमें हमारे लिए ज्यादा इंपॉर्टेंट कुछ नहीं है, क्योंकि इंडिया के तरफ से जो अंकित गुलिया है उन्होंने ही केवल जीत दर्ज करी है और कोई है इसमें शामिल नहीं। हाँ, तो ये केवल ये जानकारी रखनी है आपको। आगे बढ़ेंगे कि किस भारतीय कंप्यूटर वैज्ञानिक को मार्कोनी पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया है, इसमें से नाम पहचानिए। हाँ, ये बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज है, एग्जाम में आपको ये सब सवाल दिख जाएंगे। क्या लिख रहे हो? गई भैंस पानी लेने। अच्छा, गई भैंस पानी में। <laughs> अब इतनी गर्मी है तो भैंस को पानी में ही जाना पड़ेगा ना। गांव में देखोगे भैंस से जो होती है ना, जब ज्यादा गर्मी लगता है तो कीचड़ उचड़ में पूरा लपेट करके आएगा। आप लोग देखे हो? बिल्कुल। चलिए, तो साथियों कंप्यूटर वैज्ञानिक हैं हरि बालकृष्णन।
और इन्हें सम्मानित किया गया मार्कोनी पुरस्कार से। स्टूडेंट एमआईटी जो है Massachusetts Institute of Technology USA में पढ़ाते हैं, प्रोफेसर हैं और कंप्यूटर साइंस के प्रोफेसर हैं हरि बालकृष्णन। आप इनको यहाँ पे देख भी सकते हैं। और इनको सम्मानित किया गया साथियों मार्कोनी पुरस्कार से। मार्कोनी पुरस्कार क्या है? विज्ञान के क्षेत्र में, साइंस के क्षेत्र में नए अनुसंधानों को और अच्छे कार्यों को करने वालों को सम्मानित किया जाता है। और मार्कोनी प्राइज जो है ये बेसिकली अमेरिका की मार्कोनी फाउंडेशन नाम की एक संस्था है, वो प्रदान करती है। बाला साहब सुब्रमण्यम को क्यों सम्मानित किया गया है? तो साथियों इन्होंने सूचना और संचार प्रौद्योगिकी के माध्यम से डिजिटल समावेशिता को बढ़ाने में महत्वपूर्ण योगदान दिया है और इसलिए उन्हें इस पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। ठीक है, और इनका जो कंट्रीब्यूशन है वो वायर्ड और वायरलेस नेटवर्किंग, मोबाइल सेंसिंग और डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम पे इन्होंने काफी काम किया है। तो इन कार्यों के कारण डॉक्टर बालकृष्णन को सम्मानित किया जा चुका है मार्कोनी पुरस्कार से। आगे बढ़िए, अगला सवाल है, 6 मार्च को 6 मार्च 2023 से लेकर 24 मार्च 2023 तक होने वाले किस अभ्यास में भाग लेने के लिए भारतीय वायुसेना ब्रिटेन के लिए रवाना हो चुकी है? यहां पे भी एक बहुराष्ट्रीय समझौता हो रहा है और उस समझौते में भाग लेने के लिए भारत की जो सेना है स्टूडेंट वो पहुंच चुकी है ब्रिटेन। तो आपको बताना है कि वो अभ्यास कौन सा है, ब्रिटेन में वो अभ्यास हो रहा है और उसका नाम क्या है। जल्दी जल्दी से देखेंगे। ग्रेट, तो साथियों उस अभ्यास का नाम है अभ्यास कोबरा वॉरियर और ये कहां पे होगा? तो ब्रिटेन में है स्टूडेंट प्रपोज, एंड ब्रिटेन में भी कहां पे होगा तो इसके बारे में आप जानकारी रखेंगे। उस पार्टिकुलर प्लेस का नाम है वार्डिंगटन। मैं यहां पे नाम लिख देता हूं उस प्लेस का, वार्डिंग वार्डिंगटन, हाँ, एयरबेस में इसका आयोजन होगा। ये भी वायुसेना का युद्धाभ्यास है और इसमें स्टूडेंट भारत के तरफ से जो लोग शामिल होने के लिए गए हैं, इसमें भाग लेने के लिए भारतीय सेना के तरफ से 145 145 वायु सैनिक भाग लेने के लिए रवाना हुए हैं। ठीक है, इस अभ्यास में भारत के अलावा और भी बहुत सारे देश शामिल होने वाले हैं। कौन कौन से देश इसमें शामिल हो रहे हैं स्टूडेंट? तो इसमें शामिल हो रहा है यूएसए, फ्रांस, यूएसए, फ्रांस। ऐसा इसको मैंने लिखा हुआ आगे, हाँ, तो वापस से इधर लिखने की आवश्यकता नहीं है। आप देख सकते हैं इसमें सभी देशों का नाम हमने मेंशन किया हुआ है। फिनलैंड इसमें शामिल होगा, स्वीडन, दक्षिण अफ्रीका, अमेरिका, सिंगापुर, हाँ, इन सभी देशों की सेनाएं जो है वो इस बहु बहुउद्देशीय अभ्यास में शामिल होने वाले हैं और भारत के तरफ से जितने भी लड़ाकू विमान हैं उन सबको इसमें शामिल किया जा रहा है। और जो बातें हमने करी, आप देख सकते हैं ये हमारी भारतीय सेना है और ये हमारा फाइटर जेट है तेजस। तो तेजस यहाँ पे भी जा रहा है भाई, तेजस इधर भी हमारा पहुंच रहा है। हाँ, और यूनाइटेड किंगडम की जब बात करते हैं साथियों, ब्रिटेन की जब हम लोग बात करते हैं, तो आपने जानकारी रखना है कि ब्रिटेन जो है ये बेसिकली तीन भागों में बटा हुआ, चार भागों में, नॉर्थ आयरलैंड, स्कॉटलैंड, इंग्लैंड और वेल्स, ये सब मिलकर के चार प्रांत है, चारों प्रांत मिलकर के बनाता है यूनाइटेड किंगडम। और जब हम लोग बोलते हैं ना ब्रिटेन, तो ब्रिटेन का मतलब क्या होता है, तो ब्रिटेन में बेसिकली इंग्लैंड, ये जो कनेक्टेड वाला हिस्सा है ना, द ग्रेट ब्रिटेन जो हम लोग बोलते हैं, तो जितना कनेक्टेड हिस्सा स्कॉटलैंड, इंग्लैंड और वेल्स, वो काउंट होता है इसके अंतर्गत। हाँ, तो इसकी जानकारी रखेंगे। और <clears throat> एक द्वीप का देश है, बहुत, आप इसका मैप देखें कंपेरेटिवली इंडिया की तुलना में काफी छोटा है, और इतना छोटा सा देश समझिए कि इसने पूरी दुनिया पे शासन किया था। एक ऐसा समय था स्टूडेंट जब इनका शासन काल में सूर्यास्त कभी नहीं होता था, समझिए, तो इसकी जानकारी रखेंगे। सरकारी उत्तर मुर्दाबाद। <laughs> अच्छा, सरकारी उत्तर लोगों ने किया था इस बार भी। PDF कहाँ से मिलेगा? टेलीग्राम चैनल देखिए, डिस्क्रिप्शन में लिंक किया हुआ, उसको ज्वाइन कर लें, वहीं पे PDF मिलेगा। सुरभि लिख रहे हैं रिकॉर्डेड देखूंगी, पता नहीं ऐसा क्यों, रिकॉर्डेड क्लासेस जब लाइव इंटरेक्शंस है तो क्यों। गुड मॉर्निंग, स्वागत है सभी का। चलो आगे। अच्छा, एक और महत्वपूर्ण जानकारी है स्टूडेंट कि भारत और ब्रिटेन के बीच में जो युद्धाभ्यास शामिल है उसमें से आप देख सकते हैं अजय वॉरियर, ये आर्मी का युद्धाभ्यास है, भारत और ब्रिटेन के बीच जिसका आयोजन होता है। यह भी एक नोट करने वाला पॉइंट है। इन दोनों देशों के मध्य होने वाले युद्धाभ्यास में अजय वॉरियर है, कोंकण स्टूडेंट ये नौसेना अभ्यास है, इंद्रधनुष है वायुसेना अभ्यास, और कोंकण शक्ति है। पहली बार तीनों सेनाओं का संयुक्त अभ्यास इसमें शामिल हुआ है। तो ये सारी जानकारी आप रखेंगे। भारत ब्रिटेन का अन्य जो युद्धाभ्यास है, हाँ, उसके बारे में भी यहाँ पे मेंशन किया गया है। विश्व एनजीओ दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? साथियों, एनजीओ का मतलब होता है नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन, एक ऐसी ऑर्गेनाइजेशन जो सरकारी नहीं है लेकिन समाज के हित में कार्य करती है। हाँ, तो भारत में, सॉरी भारत कह रहा हूं, विश्व भर में, पूरी दुनिया भर में यह दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? ग्रेट, हाँ, इसकी जानकारी रखिए। बहुत बेहतर। वर्ष 2010 में इसकी घोषणा की गई थी और 27 फरवरी को प्रतिवर्ष विश्व एनजीओ दिवस के तौर पे मनाया जाता है। आपको जान करके आश्चर्य होगा कि एनजीओ जो होते हैं ना, एनजीओ भारत में जितने लोग हैं ना, भारत में सबसे ज्यादा एनजीओ रजिस्टर्ड है सरकार के पास, लेकिन आप देखेंगे ग्राउंड लेवल पे काम करने वाले कई गुने गिने चुने एनजीओ ही हैं। तो आप इसे देख सकते हैं। और ये भाई साहब देख रहे हो यहाँ पे, इनको मास्क वास्क लगा करके, ये लग रहा है किसी झुग्गी झोपड़ी स्लम में रहने वाले बच्चों को वो कुछ खाने पीने की चीजें बांट रहे हैं। तो ये वर्कर होंगे एनजीओ के, और ये एनजीओ दिवस मनाया जा रहा है तो उसका लोगो एंड ऑल तमाम चीजें हैं। Let's together build a society for a breeze for a brighter and healthy future. हाँ, ये इसकी थीम है जिसपे आयोजन हुआ है। और तमाम जानकारियां इसके संदर्भ में। मानव अधिकार, वही चीजें हिंदी में, हाँ पूछा जाएगा कि थीम क्या है, तो मानव अधिकारों को बढ़ाने और सतत विकास के लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए गैर सरकारी संगठनों की भूमिका और प्रभाव, ये इसका थीम है। 2010 में प्रारंभ हुआ था, तमाम जानकारियां, हाँ तो इसकी भी आप नॉलेज रखेंगे। और एनजीओ पे एग्जाम्स में इंटरव्यू में भी सवाल होता है, मेंस में भी आंसर राइटिंग करने को आपको मिलेंगे, तो उसे भी आप लोग ध्यान देना। और आप सभी बच्चों से हमारा एक और भी कहना था कि आप टेलीग्राम चैनल पे हमारा एक एडिटोरियल जा रहा है, आप उसे देखते जा रहे हो ना डेली बेसिस पे। और कल जब मैं सेशन एंड किया था तो एक बच्चे ने सवाल पूछा था कि सर आपके क्लास में कंटेंट बहुत ज्यादा होता है, जानकारी बहुत ज्यादा होता है, तो सब कुछ लिखना है क्या? देखो एक बात एकदम जेन्युइनली आप ध्यान से लेकर के चलिएगा, मानकर चलो आपको जब इस क्लास में आप लाइव जुड़ रहे हैं और ये चैनल पे वीडियो हमारा पड़ा हुआ है, PDF आप तक पड़ा हुआ है, तो आपको प्रीलिम्स एग्जाम्स के पर्सपेक्टिव से लिखने की आवश्यकता है, लेकिन सब कुछ लिखने की आवश्यकता नहीं है। आप सभी बच्चे प्रयास करिएगा, जैसे मैं कोशिश करता हूं, इस तरह का एक व्हाइट पे, पेज ले लेना, हाँ सफेद पेज ए फोर साइज वाला, और इस पेज में आधे हिस्से में सभी प्रश्नों का उत्तर आ जाना चाहिए। बस इतने में इतना शॉर्ट नोट्स बनाना है कि आधे में सभी का उत्तर आ जाना चाहिए। ये बहुत अगर दिक्कत होगा तो एक पूरा में एक तरफ में से बीसों प्रश्न का एक्सप्लेनेशन आ जाना चाहिए। तो अगर डेली बेसिस पे आप एकदम इंटेंसिवली काम करना स्टार्ट कर दीजिएगा तो नोट्स कोई बहुत बड़ा इशू नहीं है बनाना। हाँ एकदम शॉर्ट नोट्स 20-30 मिनट में बना सकते हैं, या नहीं भी बना सकते हैं तो कोई बात नहीं, PDF डेट के साथ में भेज रहा हूं तो उसको अच्छे से सेव करते चलिएगा एक प्रॉपर फाइल बना करके, हाँ, ताकि जब भी आपको जरूरत पड़े तो वहां से आप इसको पढ़ सकते हैं। ओके, और चलें तो आगे हम लोग फिर बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए साथियों। अगला सवाल जो हमारे सामने होगा, बाई चौबीस फरवरी 2023 को डायरेक्टर जनरल क्वालिटी एश्योरेंस का पदभार किसने संभाला है? डायरेक्टर जनरल क्वालिटी एश्योरेंस के पदभार को किसने संभाला है? बहुत बेहतर। सर मेरे को कितने पेजेस हो जाते हैं? नहीं, एक पेज में लिखो, ज्यादा शॉर्ट नोट्स बनाना है, हाँ लॉन्ग नोट्स नहीं बनाना है बच्चा, उतना नहीं, आप समय को समझो ना। और एडिटोरियल डेली पढ़ते चलना, हाँ वो जरूरी है अच्छे से। चलिए तो साथियों lieutenant general R S Reen is correct answer, जिनको अपॉइंट किया गया है। आप यहाँ पे देख सकते हैं क्वालिटी एश्योरेंस डायरेक्टर जनरल के पद पर इनकी नियुक्ति करी गई है और <clears throat> 24 फरवरी से इन्होंने पदभार ग्रहण किया है। और जो क्वालिटी एश्योरेंस जो है ना साथियों, ये बेसिकली ये प्रमाणित है इंडियन स्टैटिस्टिकल इंस्टीट्यूट के द्वारा। इंडियन स्टैटिस्टिकल इंस्टीट्यूट कहाँ पे भाई? कोलकाता के अंदर।
और उसके द्वारा इसको मान्यता प्रदान किया गया है। ये सिक्स सिग्मा ब्लैक बेल्ट से सम्मानित है। Six six sigma black belt जो होता है बेसिकली क्वालिटी एश्योरेंस के अंतर्गत एक एक पढ़ाई है, एक एक प्रमाण है, उसके अंतर्गत है। और रीन साहब के बारे में जानकारी ये है स्टूडेंट कि उन्होंने आईआईटी खड़गपुर से रिलायबिलिटी इंजीनियरिंग में प्रमाणन प्राप्त करा है और ब्यूरो ऑफ वेरिटास बेंगलुरु से गुणवत्ता प्रबंधन की प्रणाली में एकीकृत प्रबंधन में लीड ऑडिटर रहे हैं। तो जो क्वालिटी एश्योरेंस करने वाला है उसके लेफ्टिनेंट के पद पर इनकी अपॉइंटमेंट हुई है, इनके बारे में भी जानकारी रखेंगे। अगला सवाल है, ये मुझे लगता है कि एक बहुत ही शानदार काम अभी इंडिया के अंदर हुआ है और उस काम को आज समझेंगे हम लोग। हाँ, मैन हॉल को साफ करने के लिए रोबोटिक स्केवेंजर्स का उपयोग करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बन गया है? भारत में विज्ञान ने एक बहुत अच्छा काम किया। जस्ट अ सेकेंड, हाँ, टेलीग्राम ज्वाइन नहीं हो रहा है, क्लास खत्म होगा ना तो एक बार अनअकैडमी एसकेसी सर्च कर लीजिएगा, हाँ, खुद से, अगर नहीं ज्वाइन हो रहा है तो सर्च करना अनअकैडमी एसकेसी, फिर ज्वाइन कर लोगे। बहुत तेज प्यास लग गया था पता है। <laughs> एक बार शेयर कर देते आप लोग तो बहुत अच्छा रहता है। एक बार जल्दी जल्दी से सभी लोग शेयर कर दो फटाफट से। और लाइक एक सौ उनचालीस बच्चे हैं तो एक सौ उनचालीस लाइक तो कम से कम रहना चाहिए। ग्रेट, अब इस प्रश्न पे वापस लौटेंगे। हाँ साथियों, मैनहोल को साफ करने के लिए रोबोटिक स्कैवेंजर्स का उपयोग करने वाला भारत का पहला राज्य तो यह केरल हो गया है। हाँ, केरल। आप मैप में आप इस इमेज को देख सकते हैं, विजुअल को देखिए, ये आपको दिख रहा है ना, ये है नया एक रोबोटिक मैनहोल साफ करने का स्कैवेंजर्स। और अब जानते हैं इसमें क्या हुआ बेसिकली, देखिए जो सीवेज होता है शहरों के अंदर, उसमें आपने जानकारी होगा कि उसमें इंसान घुस करके उसकी सफाई करता था। जो सीवेज होता है जिसको गटर आप कह सकते हैं, तो कई बार क्या होता था कि ये बड़ा अमानवीय दिखता है। बताओ कि गटर के अंदर घुस करके उसको साफ कोई कर रहा है व्यक्ति, तो बड़ा अमानवीय लगता था। और अब क्या हुआ स्टूडेंट कि एक इंडियन स्टार्टअप कंपनी है और उस कंपनी ने क्या किया, एक रोबोटिक स्कैवेंजर्स डेवलप किया है। अब ये रोबोटिक स्कैवेंजर्स जो है ना उसको सीवेज में डालिए और यही सफाई कर देगा उसको, तो वही जानकारी है। और ऐसा करने वाला जो स्टूडेंट, ये केरल में इसकी शुरुआत हुई है और इसका नाम क्या है, इसका नाम है बांदीकुट, या फिर इसको कहते हैं बैंडीकुट कहते हैं। हाँ, द वर्ड इज बैंडीक्यूट। इसको किसने बनाया स्टूडेंट, तो टेक्नो पार्क स्थित कंपनी है जेनरोबोटिक्स, उसने इसको बनाया है और ये दुनिया का पहला रोबोटिक स्कैवेंजर्स है। इट इज इन बैंडीकूट जो है ये पहला रोबोटिक स्कैवेंजर्स है। हाँ, इसकी जानकारी रखेंगे। कहां पे इसकी शुरुआत हुई है साथियों, तो इसकी शुरुआत किया गया है केरल के अंदर। और केरल में भी कहां पे, तो केरल में गुरुवर के मंदिर शहर में सीवेज की सफाई के लिए इस रोबोटिक स्कैवेंजर्स का प्रयोग किया जा रहा है, जो कि एक पर्टिकुलर डिस्ट्रिक्ट के अंदर पड़ता है और उस डिस्ट्रिक्ट का नाम है त्रिशूर जिला। हाँ, केरल में त्रिशूर जिला, ये भी नोट कर लेना, मुझे वहां नहीं मिल रहा है कहीं पे, शायद नहीं लिखाऊंगा। त्रिशूर जिला में इसकी शुरुआत हुई है और अभी क्या किया जा रहा है, एक प्रयोग किया जा रहा है। हाँ, इस प्रयोग में अगर सफलता मिल जाती है तो जो बैंडीकूट है ना मशीन, इस बैंडीकूट मशीन को और विस्तार किया जाएगा। ये देश में अलग अलग राज्यों में अलग अलग क्षेत्रों में इसको लगाया जाएगा। तो है ना कमाल का आविष्कार। सर न्यूज एनालिसिस की क्लास के बाद भी पेपर पढ़ना जरूरी है क्या? पेपर पढ़ना जरूरी नहीं है, एंड एडिटोरियल पढ़ना जरूरी है मुख्य परीक्षा के पर्सपेक्टिव से। एडिटोरियल रेगुलर बेसिस पे पढ़िए, टेलीग्राम पे भी आ रहा है वो। चलो आगे बढ़िए। अगला सवाल है कि संगम युग से संबंधित कलाकृतियों के प्रदर्शन के लिए किस राज्य में किलादी साइट संग्रहालय स्थापित किया गया है? साथियों संगम युग, संगम युग जो है विजयनगर साम्राज्य के अंतर्गत था एक पर्टिकुलर प्लेस, और यह तमिलनाडु के अंदर पड़ता है और वहीं पे अभी किलादी साइट संग्रहालय का आयोजन किया गया है। और ये एक हिस्टोरिकल ऐतिहासिक आयोजन है जिसमें संगम युग की जो तमाम कलाकृतियां हैं उन सभी कलाकृतियों को इसमें शामिल किया जा रहा है, उन सभी कलाकृतियों का इसमें प्रदर्शन किया जा रहा है। आप इस इस इमेज को देख सकते हैं, स्टालिन वहां के सीएम, और देखिए तमाम कलाकृतियां, आपको ये सब दिख रहा है विजुअल यहाँ पे, ये तमाम कलाकृति है संगम युग का। हाँ, ये वही संगम युग है साथियों जिसको आपने विजयनगर साम्राज्य के अंतर्गत पढ़ा होगा कि हरिहर और बुक्का ने तीसरी और चौथी शताब्दी के अंतर्गत जो विकसित हुआ था, तो उसी संगम युग के बारे में हम लोग बात कर रहे हैं। हाँ, A S I archaeological survey of India के द्वारा इसकी खुदाई की गई और उसके दौरान जितनी भी चीजें पाई गई, आप देख सकते हैं लगभग अट्ठारह हजार कलाकृतियां हैं, तो उन सबका यहाँ पे प्रदर्शन किया जा रहा है। और किलादी दक्षिण तमिलनाडु में शिवगंगा जिले में स्थित एक छोटा सा बस्ती है जहां पे इसका आयोजन हुआ है। आप सबने नाम सुना होगा मदुरे का, मदुरे जिसे कहते हैं द सिटी ऑफ फेस्टिवल, त्योहारों का शहर। तो मदुरे से लगभग 12 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है ये जो संगम युग पे आधारित जो किलादी महोत्सव का आयोजन किया जा रहा है, है ना। तो जानकारी रखना है, तमिलनाडु इज राइट। अगला सवाल, हमारे सामने है और भी कुछ कुछ जानकारी है इससे संबंधित, तो इसको हमने PDF में लगा दिया है। हाँ, आप सभी बच्चे इसको अच्छे से पढ़ लेना। अगली जानकारी है, दक्षिण चीन सागर संघर्ष के बीच पहली बार भारतीय पनडुब्बी आईएनएस सिंधु केसरी किस देश में पहुंची है? तो साथियों सिंधु केसरी साधारणतः जो आसियान देश हैं उसी आसियान देशों में से ये ट्रेवल करते रहता है। हाँ, लेकिन पहली बार ऐसा हुआ है कि आसियान देश के बाहर भी ये चला गया है। तो पूछा जा रहा है कि किस देश में ये पहुंचा है, तो साथियों ये पहुंच गया है इंडोनेशिया के आ, सुन, आ, सुंडा खाड़ी क्षेत्र में। ये पड़ता है सुंडा खाड़ी, गल्फ ऑफ सुंडा आपने पढ़ा होगा साथियों, पड़ता है प्रशांत महासागरीय क्षेत्र में। और जकार्ता ये बेसिकली जा रहा है, हाँ हाँ, जहाँ पे इंडोनेशिया का जकार्ता में जहाँ पे युद्धाभ्यास का आयोजन है उसमें भाग लेने के लिए पहुंच गया है। और दक्षिण चीन सागर संघर्ष के बीच पहली बार साथियों बेसिकली जो साउथ चाइना सी है उसको लेकर के काफी विवाद है। क्या क्या विवाद है तो उस पर अगर हम लोग चर्चा करें तो विवाद ये है कि आप यहाँ देख सकते हैं ये क्या है, साउथ चाइना सी दिख रहा है ना, ये जो आपको दिख रहा है ब्लू वाला हिस्सा ये है साउथ चाइना सी। और इसको ध्यान से देखिएगा, हाँ, Malaysia, Brunei, Kuala Lumpur, Thailand, Laos, China, Hong Kong, उसके बाद वियतनाम। देखिए सबसे खतरनाक ये है, ये देश देख रहे हैं यहाँ पे ऐसे करके ये वाला देश, ये है वियतनाम। तो बेसिकली दिक्कत क्या हो रहा है जानते हो, चाइना वाला जो है, चाइना ये चाहता है ना कि ये जो पूरा साउथ चाइना सी है <clears throat> पूरा जो बड़ा सा हिस्सा है इस पे चाइना का अकेले का नियंत्रण हो। लेकिन हो क्या रहा है कि वियतनाम जैसे छोटे देश, वियतनाम तो छोटा सा देश है कंपेरिजन टू चाइना, तो वियतनाम जैसे छोटे छोटे देशों को चाइना चाहता है कि दबाव बना करके जो साउथ चाइना सी है उस पर इसके अधिकार को खत्म करते हैं। और जाहिर सी बात है कि जब इस पे वियतनाम जैसे देशों का अधिकार खत्म कर दिया जाएगा तो चाइना इस क्षेत्र में जो व्यापार होता है, है ना, इस क्षेत्र में जो व्यापार होता है उस व्यापार पे वो एकलौता नियंत्रण हासिल कर लेगा और पूरी दुनिया भर के देशों को धमका करके रखेगा। तो साथियों उसी विवाद को यहाँ पे हम लोग हाईलाइट किए हैं और इसी से गुजर चुका है हमारा सिंधु, जो हम लोगों ने अभी पढ़ा अपने क्या नाम है, the word should be Sindhu Kesari. हाँ, आईएनएस सिंधु केसरी जो हमारा नेवल शिप है वो यहीं से गुजर चुका है। ठीक है, तो ये तमाम विवाद भी है, कभी विस्तार से हम लोग इस पे बात करेंगे। और ये चाइना, जकार्ता, इंडोनेशिया के संघर्ष के बीच पहली बार ये पारित हुआ है, वही बात है जो हमने यहाँ पे करी। ये लगभग 3000 टन का है स्टूडेंट आईएनएस सिंधु केसरी। ओके, चलिए अगला सवाल, ये प्रश्न बड़ा ही इंपॉर्टेंट है और इस बार सवाल है कि FATF financial action task force 24 फरवरी को किस देश की सदस्यता को निलंबित कर दिया गया है? एफएटीएफ से किस देश को बाहर कर दिया गया है? तो हमें तो एक मिनट के लिए लगा कि पाकिस्तान पे कुछ एक्शन लिए गए होंगे, लेकिन ऐसा नहीं हुआ है। हाँ, कमेंट में एक सेकंड का डिले क्यों होता है? कमेंट एक सेकंड नहीं बल्कि पंद्रह सेकंड डिले होता है। हाँ, यूट्यूब का ये नियम है।
चलो बहुत बेहतर। हाँ, हमें तो एक सेकंड के लिए लगा कि पाकिस्तान तो नहीं ना चला गया। ग्रेट। हाँ, राइट आंसर इज ऑब्वियसली, सही उत्तर है भाई रसिया। साथियों, रसिया और यूक्रेन के बीच में वार चल रहा था और इस वार के बीच में एफएटीएफ ने, फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स ने इसको बाहर करने की घोषणा कर दी है कि भाई अब तुम विदा लो यहां से। तो यह जानकारी हम सबको मिला है। एफएटीएफ क्या है तो इसके बारे में थोड़ी जानकारी रखना। देखो एफएटीएफ जो है ना, ये भले ये बेसिकली मनी लॉन्ड्रिंग के विवादों पे, मनी लॉन्ड्रिंग जैसे विषयों पे स्टूडेंट ये रिपोर्ट्स तैयार करते रहता है। और एफएटीएफ के एस्टैब्लिशमेंट हुई है 1989 में। इसमें टोटल सदस्य देश है 39, या <clears throat> इसकी जानकारी रखेंगे 39 इसमें सदस्य हैं भारत समेत। 2010 में भारत इसका सदस्य बना है। भारत ने इसकी सदस्यता कब लिया है तो 2010 के अंदर लिया है। अगली जानकारी है स्टूडेंट कि एफएटीएफ के बारे में और भी चीजें नोट करना। इसका मुख्यालय है पेरिस, हेडक्वार्टर पेरिस। हाँ, और वही बातें यहाँ पे तमाम चीजें लिखी हुई। फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स है, उन्नीस सौ नवासी में जी सेवन के मीटिंग में एस्टेब्लिश हुआ था, पेरिस हेडक्वार्टर। सिंगापुर में इसका अभी राजा कुमार जो है वो एफएटीएफ के हेड है, राजा कुमार। इस बात को भी नोट करना, राजा कुमार जो है वो इसके डायरेक्टर हैं, हेड है। और इंडिया जो है 2010 में इसका फुल टाइम मेंबर बना है, उनचालीस सदस्य देश है। और लिस्ट यहाँ पे है, इसके ग्रे लिस्ट होता है, ब्लैक लिस्ट होता है। तो साथियों एफएटीएफ का बेसिकली ग्रे लिस्ट और ये वाली लिस्ट इसलिए फेमस है ना। देखो एफएटीएफ क्या करता है कि ऐसा कोई भी देश जो टेरर फंडिंग करता है, आतंकवाद को प्रमोट करता है, तो उस देश को क्या करता है एफएटीएफ साथियों, उस देश को ना ग्रे लिस्ट दे देगा। और अगर टेरर फंडिंग के साक्ष्य अगर हैं, अगर अच्छे साक्ष्य मिल गए हैं तो उसको ब्लैक लिस्टेड कर देता है। और एफएटीएफ का जो स्टेटस है, जिस देश को जैसा स्टेटस मिलेगा, अंतर्राष्ट्रीय संस्थाएं उसको इस प्रकार से मदद करती है। पाकिस्तान का बड़ा बुरा हाल है इसमें। हाँ, पाकिस्तान का इसमें बहुत ही ज्यादा बुरा हाल है। और बुरा हाल ये है कि वहां पे लगातार उस पर ऐसे साक्ष्य मिल रहे हैं कि भाई वो आतंकवाद को प्रमोट करता है। तो 2018 से लेकर के अभी तक पाकिस्तान ग्रे लिस्ट में बना हुआ है। तो यह एक अलग ही जानकारी है इसके अंतर्गत। ओके, आप लोग क्यों वापस में ये सब कमेंट कर रहे हो भाई? क्या कमेंट कर रहे हो आप लोग पढ़ाई छोड़ करके?
यहाँ पे आते हो, कमेंट करते हो और बाद में कहोगे समझ में नहीं आया, है ना। तो कैसे समझ में आएगा बताइए जरा, ऐसे ही समझ में आता है। वही सब बातें जो हमने कहा वो सब यहाँ पे लिखा हुआ स्टूडेंट, वही सब चीजें यहाँ पे लिखी हुई जो हम लोगों ने वहां पे चर्चा किया है। चलिए, नंबर मांगा जा रहा है, वाह बहुत बढ़िया। हाँ, यही सब काम करो। कुछ लोग जो है ना अपना यही सब उसका रहता है, काम ही है, और वो जीवन भर यही काम करेगा। अनअकैडमी पे मेरी कौन कौन सी क्लास चलती है, चलिए कोई नहीं, हाँ इन सब चीज़ों पे हमें ध्यान नहीं देना चाहिए। अगला सवाल है, किस देश के रहने वाले राजकुमार जिग्मे वांगचुक देश के पहले डिजिटल नागरिक बन गए हैं? तो साथियों जैसे आपने वांगचुक नाम सुना होगा, राजकुमार नाम सुना होगा, तो आपको पता होगा कि भारत में, सॉरी पूरी दुनिया भर में कई देशों में राजशाही चलता है, लेकिन जो राजसत्ता है, राजशाही जो है वो एक भारत के पड़ोसी देश में ही है, भूटान में। और भूटान में राजकुमार Jigme Wangchuck became the first digital citizen of Bhutan. और डिजिटल नागरिकता की शुरुआत जो भूटान में हुआ था स्टूडेंट, ये शुरुआत किया गया है 2018 में। 2018 में इसकी शुरुआत हुई थी और 2018 में इस प्रक्रिया को शुरू करने के बाद पहली बार राजकुमार जो वहां के प्रिंस है उन्हीं को इसका सिटीजनशिप दिलाया गया है। हाँ, आप इनसे मिल सकते हैं। भारत की यात्रा पे जब आए थे तो काफी पॉपुलर भी हुए थे अपने मम्मी पापा के साथ। इनके मम्मी पापा का नाम भी <clears throat> खेसर और पेमा वांगचुक है। हाँ, उनके बच्चे हैं ये, और अभी ये महज सात साल के हैं और देश के पहले सिटीजन नागरिक बन गए हैं। और स्टूडेंट इनके जो पिताजी हैं उनका नाम है राजा जिग्मे खेसर नांग्याल वांगचुक और इनकी माँ है रानी जेटसन पेमा वांगचुक, उनके बेटे हैं। और इस प्रोजेक्ट को, सॉरी इस प्रोजेक्ट को ना 2018 नहीं लिखिएगा, हाँ ये प्रोजेक्ट बेसिकली 2021 में प्रारंभ हुआ है। प्रारंभ हुआ था प्रोजेक्ट की डिजिटल नागरिकता जो होगा 2021 में। और भूटान के बारे में कई सारी चीजें हैं, जिसमें से एक है कि भूटान पहला देश था पूरी दुनिया का जिसने इकोनॉमिक डेवलपमेंट को हैप्पीनेस से जोड़ करके देखा है कि खुशी जो है वो आर्थिक विकास का मानक होना चाहिए। और ये वाला सवाल जो ग्रे लिस्ट वाला था, इसमें हाल ही में पाकिस्तान को बाहर किया गया, यही ना कह रहे हो आप, पाकिस्तान को रिसेंटली इससे बाहर किया गया एक लंबे अंतराल के बाद, है ना। 2022 2018 से लेकर के लगभग 22 तक इसमें रहा है, और इससे पहले 2013 से रहा था 16 तक, ठीक है। तो thanks to make me correct, हमें करेक्ट करने के लिए धन्यवाद, और इसे फिर भी मैं एक बार चेक कर लूंगा। चलिए आगे बढ़ें, अगला सवाल है।
चलिए अगला प्रश्न है, 2023 में क्रिप्टो के अपनाने के लिए तैयार सबसे बड़े राष्ट्र की सूची में भारत किस स्थान पे है? क्रिप्टो क्रिप्टो को अपनाने के मामले में, क्रिप्टो क्या है भाई? आभासी मुद्रा है, वर्चुअल करेंसी है, ऐसा करेंसी जिसका कोई फिजिकल प्रेजेंस नहीं होता है। तो इसे अपनाने के मामले में भारत का स्थान क्या है? इंडिया का स्थान साथियों सातवें नंबर पे है। और इसमें जो देश पहले और दूसरे नंबर पे, उनके बारे में भी जानकारी रखेंगे। इसको अपनाने के मामले में फर्स्ट नंबर पे चल रहा है ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया पहले नंबर पे इस, इस मामले में, और दूसरे नंबर पे इसको अपनाने में है सेकंड में USA, America, United State of America. तो इसकी भी जानकारी रखेंगे। और क्रिप्टो क्या होता है, तो क्रिप्टो के संदर्भ में जानकारी यही हमने जैसा बात करा कि ये वर्चुअल करेंसी होता है, इसका कोई फिजिकल प्रेजेंस नहीं होता है, ब्लॉकचेन सिस्टम पे डेवलप किया गया है। और भारत में पहले क्रिप्टो जो था स्टूडेंट उसको लीगलाइज नहीं किया गया था, लेकिन अभी 2022-23 में सरकार ने क्रिप्टो करेंसी पे 30% का जब टैक्स इंपोज किया तो उसके बाद से फिर ये रेगुलेशन में आ चुका है और उसके बारे में तमाम इंफॉर्मेशंस जानकारियां तो, और भारत सरकार ने खुद ही it is it it's considered like a digital money. Crypto क्या है? एक डिजिटल मनी है। भारत सरकार ने खुद बोला कि हम भी अपना डिजिटल मनी लेकर के आ रहे हैं। ई रूपी ना आरबीआई लॉन्च करने वाली है, कर चुकी है ट्रायल मोड में, तो उसकी भी जानकारी रखेंगे। और ये रिपोर्ट तैयार किया गया साथियों हैज विद क्रिप्टो रिसर्च के द्वारा, और वो तमाम बातें जो अभी हमने किया वो यहाँ पे स्क्रीन पे लिखा हुआ भी है। अगला सवाल, पीएम नरेंद्र मोदी ने बारिशु कन्नड़ दिमावा महोत्सव का उद्घाटन कहा किस राज्य की संस्कृति और परंपरा के इतिहास के जश्न मनाने के लिए किया है? बारिशु कन्नड़ दिमावा, साथियों जैसे ये वर्ड आपने पढ़ा होगा कन्नड़, तो आपने रिलेट किया होगा कर्नाटक, और आपने बिल्कुल सही रिलेट किया है। कर्नाटक की संस्कृति, वहां की परंपरा और वहां के इतिहास पर आधारित है ये उत्सव बारिशु कन्नड़ दिमावा, और इसका आयोजन किया गया साथियों दिल्ली के अंदर। और दिल्ली में भी कहाँ पे, तो <clears throat> स्पष्ट जानकारी रखिएगा, दिल्ली में इसका आयोजन हुआ है ताल कटोरा स्टेडियम में। कहाँ पे इसका आयोजन हुआ है जी? तो ताल कटोरा स्टेडियम के अंदर। हाँ, सभी बच्चों के जानकारी रखना है। और अब देख सकते हैं इस आयोजन में माननीय प्रधानमंत्री मोदी जी और <laughs> हमारे मोदी जी थोड़े आ, इनके साथ कैमरामैन सारे लगे हुए फोटो लेने में। अब मोदी जी स्मार्ट स्मार्ट से लग भी रहे हैं, है ना। कुछ लोग टाइम पास करने के लिए करते हैं, कुछ सालों के लोग आप टाइम पास करेंगे थोड़े।
आ, बिल्कुल सही बात है। देखो एक बात ना हमने खूब नोटिस किया है, आप सब लोग आप भी ध्यान देना, मैं हमेशा कहता हूं कि टाइम पास वही बच्चा करता है जो बीपीएससी में अपीयर ही नहीं हुआ है। अगर आप बीपीएससी के एक एग्जाम दे लो, असफल हो जाओ, आपको खुद पता चल जाएगा कि आप कितने पानी में हो। या मेरे पैरेलल अभी देखिएगा आधे इंच के नीचे अभी कोई भी क्लास चल रहा होगा, उसका कमेंट सेक्शन में जाके देखना तीन हजार बकवास मैसेजेस किए जा रहे होंगे। तो बच्चा मैं इसीलिए कमेंट सेक्शन पे ज्यादा ध्यान नहीं देता हूं, लेकिन फिर भी हमारा चूंकि लाइव इंटरेक्शन है तो हमें थोड़ा मन करता है कि मैं कमेंट सेक्शन को देखूं कि क्या चल रहा है। बट आप सब इस बात को काफी अच्छे से समझिएगा, आपके एक एक कमेंट, आपका एक एक क्षण बहुत महत्वपूर्ण है, इसको फालतू जगह पे नहीं लगाना है ना। और मैं मेरे तरफ से आपको कभी ऐसा महसूस हुआ कि मैं टाइम पास कर रहा हूं या फिर मैं आपसे फिजूल की बातें कर रहा हूं? पूरी क्लास में जब क्लास स्टार्ट होता है पहला सेकंड से लेकर के लास्ट तक मेरी कोशिश बस यही रहती है कि आपसे टू दी पॉइंट बात किया जाए, ज्यादा इधर उधर की बात नहीं करें। और ऐसा नहीं है आप हम लोग, मैं अगर बातें करना स्टार्ट कर दूं तो फालतू कितनी सारी बातें हो सकती है ना। साथियों इसका आयोजन हुआ है एक एक भारत श्रेष्ठ भारत के अंतर्गत इसका आयोजन हुआ है ना, उस प्रोग्राम का ही हिस्सा है ये। तो ये तमाम बातें आप नोट कर लीजिएगा। फिर आगे बढ़ेंगे। अगला सवाल है कि उस व्यक्तित्व का नाम बताओ जिसने हाल ही में 2023 में डलास ओपन में पुरुषों का एकल खिताब जीत लिया है, जो संयुक्त राज्य अमेरिका यूएसए के डलास शहर में आयोजित किया गया था। तो किसने इस जीत को करा है? डलास ओपन में किसने जीत दर्ज किया है? ये बेसिकली टेनिस टूर्नामेंट है और इसमें जीत दर्ज किया गया है यू इबिंग के द्वारा। हाँ, यू इबिंग ने इसमें जीत दर्ज कराया, इसमें ये विजेता बने हैं। और कहाँ के हैं तो नाम से थोड़ा सा अटपटा सा नाम लग रहा है यू इबिंग, बट जानकारी रखेंगे चाइना से हैं, चीन के टेनिस प्लेयर हैं। और इन्होंने पराजित किया है साथियों, पराजित कर दिया इन्होंने जॉन इस्नर को। जॉन इस्नर, ये कौन है जॉन इस्नर भाई? तो ये बिलोंग्स टू यूएसए। उसको इन्होंने फाइनल मुकाबले में पराजित कर दिया था, हरा दिया था। तो आप इनको देख भी सकते हैं यूबिंग को स्क्रीन पे, भाई साहब मुस्कुरा रहे हैं विजेता बनने के बाद। और वही बात है जो हमने वहां पे करी, वही चीज यहाँ पे मेंशन भी किया गया है। ये डलास ओपन का स्टूडेंट दूसरा संस्करण था, छोटा टूर्नामेंट है, इसके बारे में एग्जाम में सवाल नहीं पूछा जाएगा, बट जानकारी हमें रखनी है। आगे प्रश्न है कि किसने हाल ही में भारत में पहली फार्मूला ई रेस 2023 ग्रीनको हैदराबाद ई प्रिक्स को अपने नाम कर लिया है, इसे जीत लिया है। तो साथियों जानकारी रखना कि अभी थोड़े समय पहले हमने बात किया था कि भारत में एक बहुत बड़ा आयोजन होने वाला है और ई प्रिक्स आयोजन होने वाला है, इसमें जीत किसने दर्ज किया ये आपने जानकारी रखनी है।
तो इसे इसमें जीत दर्ज किया है जीन एरिक वर्गेन ने। ये बेसिकली फ्रांसीसी कार ड्राइवर हैं और इन्होंने इसमें जीत दर्ज किया है। इसकी लिस्ट भी मैंने बना करके लाया है, आप देख सकते हैं। देश के खेल मंत्री जो है अनुराग ठाकुर, युवा मामलों और खेल मंत्री, वो इनको पुरस्कृत कर रहे हैं। और <clears throat> हैदराबाद प्रिक्स का रिजल्ट जो है वो आपके सामने है। डीएस पेंसेक टीम है, उनसे इन्होंने विनर बने हैं। सेकंड में निक कासिडी जगुआर के हैं, एंटोनियो फेलिक्स दा कोस्टा ये पोर्शे के हैं और पास्कल कर्लिन ये भी पोर्शे के हैं। इसमें आपने केवल पहला जानकारी रखना है, जीन एरिक, जीन एरिक स्टूडेंट इसमें विजेता बने हैं जो कि फ्रांसीसी हैं, फ्रेंच है। और कहाँ पे आयोजन हुआ था स्टूडेंट? ग्रीनको हैदराबाद में इसका आयोजन हुआ था इप्रिक्स का। चलिए वही सारी बातें यहाँ पे थोड़े विस्तार से लिखा हुआ है। हैदराबाद में आयोजन हुसैन सागर झील के तट पर आयोजित हुआ था, उसके किनारे पे आयोजित हुआ था। और ये भारत का पहला स्ट्रीट सर्किट यहाँ पे डेवलप किया गया था। किस गार्डन में इसका आयोजन हुआ था स्टूडेंट? तो near about NTR garden. Okay, आगे फिर से सवाल है कि रियल मैड्रिड एक स्पेनिश पेशेवर फुटबॉल क्लब ने हाल ही में आ, किसको हरा करके मोरक्को 2022 में अपना पांचवा फीफा क्लब विश्व कप को अपने नाम कर लिया साथियों? फीफा क्लब विश्व कप को किसने अपने नाम कर लिया है? रियल मैड्रिड साथियों ये स्पेन का एक फुटबॉल क्लब है, स्पेनिश फुटबॉल क्लब, और इसने फाइनल मुकाबले में अल इन्होंने फाइनल मुकाबले में अल हिलाल को पराजित किया है, जो कि यूएई का एक फुटबॉल क्लब है, उसको इन्होंने पराजित किया है। आप यहाँ पे इसके बारे में विस्तृत जानकारी देख सकते हैं। इसका आयोजन कहाँ पे हुआ? मोरक्को के रबात में प्रिंस मौले अब्दुल्ला स्टेडियम में मोरक्को के द्वारा इसके आयोजन किया गया था। और ये है विजेता team Real Madrid, Spanish team है जिसने जीत दर्ज करी है। तो ये पूरी इंफॉर्मेशन, पूरी जानकारी आपको यहाँ से रखना है। आगे बढ़ेंगे, अगला सवाल है कि भारत की जी ट्वेंटी अध्यक्षता के तहत डब्ल्यू ट्वेंटी यानी कि वुमेन ट्वेंटी की पहली बैठक किस शहर में आयोजित किया जाएगा? <laughs> ये बड़ा इंटरेस्टिंग सवाल है भाई हमारे लिए। जी ट्वेंटी नहीं बल्कि ये डब्ल्यू ट्वेंटी है, इसका आयोजन प्रपोज्ड कहां पर है? तो साथियों यह आयोजन होने वाला है संभाजी नगर में। अब जब मैंने बोला संभाजी नगर तो आपको समझ में आया या नहीं आया? <laughs> एक भारत में विवाद जुड़ा हुआ है, अगर आपको जानकारी होगी तो आप नोट करो कि जब आ, आपने देखा होगा जब महाराष्ट्र में उद्धव सरकार जब जा रही थी तो उनका जो अंतिम कैबिनेट मीटिंग था उसमें उन्होंने उसमें औरंगाबाद का नाम बदल दिया और उसका नाम रखा है संभाजी नगर। तो साथियों औरंगाबाद जो महाराष्ट्र का पुराना शहर था उसी शहर का नाम है संभाजी नगर और वहीं पे डब्ल्यू ट्वेंटी का आयोजन किया गया। इवन कि आप इस आयोजन का जो पोस्टर है वहां पे भी देख सकते हैं, सत्ताईस से अट्ठाईस फरवरी, देखो यहाँ पे लिखा है औरंगाबाद, लेकिन अब यहाँ पे होना चाहिए संभाजी नगर। हाँ, यहाँ के जो सांसद हैं वो कह रहे हैं कि हम नहीं मानेंगे, हम औरंगाबाद ही मानेंगे। तो ये डब्ल्यू ट्वेंटी है, वुमेन ट्वेंटी और जी ट्वेंटी की अध्यक्षता जाहिर सी बात है भारत कर रहा, उसी के हिस्से के तहत इसका आयोजन हुआ है सत्ताईस अट्ठाईस फरवरी को। और थीम क्या था, तो जाहिर सी बात है कि महिलाओं पे आधारित है, महिला नेतृत्व के विकास के लिए लैंगिक समानता और सम्मान की खोज करना उसी पे आधारित है। इसमें लगभग जी ट्वेंटी देशों के 150 से अधिक प्रतिनिधि इसमें शामिल हुए इस बैठक में। हाँ, तो ये तमाम बातें। अगला प्रश्न है कि उस बैंक का नाम बताइए जिसने हाल ही में क्रंच फिश डिजिटल कैश के साथ ऑफलाइन डिजिटल भुगतान के लिए ऑफलाइन पे पायलट प्रोग्राम शुरू करने के लिए साझेदारी कर लिया है। अब आपको जान करके मजा आने वाला है साथियों। गांव में आप साधारणतः देखेंगे बहुत सारे गांव ऐसे हैं जहां पे इंटरनेट अच्छी नहीं है या फिर लोगों के पास इंटरनेट को लेकर के डिजिटल ट्रांजैक्शन को लेकर के अवेयरनेस का अभाव है। तो भारत में एक बैंक ऐसी तैयारी में है कि वो गांव-गांव जा करके ना ऑफलाइन कैश बांटने लगेगा, ऑफलाइन ट्रांजैक्शंस करवाएगा, उसके लिए एक नई सिस्टम डेवलप कर रहा है वो। तो पहली बार भारत के अंदर ये होने वाला है ऑफलाइन पे। ऑनलाइन तो आप जानते ही हो, अभी ऑफलाइन पे को लॉन्च करने वाली जो बैंक है उसने समझौते किसके साथ किया, क्रंचफिश डिजिटल कैश के साथ। और उस बैंक का नाम है साथियों HDFC bank. जब हम कहते हैं HDFC bank तो आपने जानकारी रखना है कि भारत की सबसे बड़ी डिजिटल बैंक, और अभी मार्केट कैप देखेंगे स्टूडेंट तो मार्केट कैप में पहले नंबर पे आता है, सबसे बड़ी बैंक के रूप में इसे शामिल किया जाता है, रिकॉग्नाइज किया जाता है। तो इसने इसे लॉन्च कर दिया है offline payment pilot in RBI sandbox. RBI sandbox अभी रिसेंटली अलाउ किया गया है, आरबीआई पहले इस तरह की अनुमति नहीं देता था, तो रिसेंटली अनुमति दिया गया है और एचडीएफसी बैंक ने अब इसकी शुरुआत कर दी है। तो अब हमारे एग्जाम्स के दृष्टिकोण से तो बहुत बड़ा सवाल है, कौन सी बैंक है जिसने ऑफलाइन पे की शुरुआत कर दी है? तो साथियों वह है HDFC। हाँ, इस तरह का कई सारा प्रयोग जो है वो HDFC करते रहता है। एंड HDFC की बात करें तो 1994 में HDFC की एस्टेब्लिशमेंट हुई थी। इसके सीईओ कौन है भाई HDFC के? शशिधरन जगदीशन। हाँ, तो वह भी जानकारी आपको है, हम लोग पिछले क्लास में चर्चा भी शायद किए थे। अब आगे फिर से हमारे सामने एक सवाल है, किस संगठन ने दुनिया के महासागरों और नदियों में प्लास्टिक प्रदूषण को खत्म करने के लिए द ओशन क्लीन अप के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है? <clears throat> जल्दी से देखें, संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम ने, अंतर्राष्ट्रीय मैरीटाइम संगठन, संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम, विश्व मौसम संगठन ने, किसने इस समझौते को किया है? जो नदियों की जो सफाई है साथियों, नदी बहुत दूषित है, पूरी दुनिया भर के कचड़े वहीं पे चले जा रहे हैं, तो उसको सफाई करने के लिए जो है वो कार्य किया गया है यूएनडीपी के द्वारा, यूनाइटेड नेशंस डेवलपमेंट प्रोग्राम के द्वारा। हाँ, और इसके बारे में देख सकते हैं, जो कचरा है सफाई किया जा रहा है, मीटिंग चल रही है, मीटिंग में तमाम देशों के इसमें प्रतिनिधि शामिल हैं और यूएनडीपी प्रोग्राम के तहत इसमें ये समझौते हुए हैं। यूएनडीपी की बात करते हैं तो 1966 में फॉर्म, न्यूयॉर्क यूएसए इसका हेडक्वार्टर है, इसके प्रशासक है अचीम स्टेनर, इसके जो एडमिनिस्ट्रेटर है स्टूडेंट यूएनडीपी के प्रोग्राम के, तो इसकी जानकारी रखेंगे। भारत 2022 से सिंगल यूज प्लास्टिक अपने यहाँ बैन किया हुआ है ना, 1 जुलाई से शायद, अगर मैं सही हूं तो हमारे देश में 1 जुलाई से सिंगल यूज प्लास्टिक जो है उसको बैन किया गया है। और साथ ही साथ देखेंगे कि अभी जो प्लास्टिक आप दुकान में बाजार में देखते हैं ना, खास करके देखेंगे कि जो आ, जैसे रिलायंस मार्ट हो गया या इस तरह की जो बड़ी बड़ी शॉप है वहां पे, तो उसके लिए नियम बनाया गया है कि 50 माइक्रोन से कम का जो प्लास्टिक है उसको प्रयोग नहीं कर सकते, क्योंकि जैसे जैसे माइक्रोन कम करते जाएंगे ना तो प्लास्टिक की जो जो उसकी जो थिकनेस होती है वो घटते चला जाता है, और प्लास्टिक का थिकनेस जितना कम रहेगा रिसाइकल करना उसका उतना मुश्किल होता है। तो भारत सरकार ने नियम बना दिया है कि जो सुपर मार्ट में प्लास्टिक प्रयोग किया जाता है वो एटलीस्ट 100 माइक्रोन का होना चाहिए, 100 माइक्रोन का। तो 100 माइक्रोन का प्लास्टिक बनाइएगा तो ज़्यादा क्वांटिटी आता है, इसलिए प्लास्टिक महंगा भी होता है और उस प्लास्टिक को रिसाइकल करना आसान है, डिकम्पोज हो जाता है वो प्लास्टिक। हाँ, तो आप देखेंगे कई सारे शॉप ऐसे हैं जो आपसे एक्स्ट्रा चार्ज करके आपसे पैसे ले लेते हैं। देखो ना कि वो प्लास्टिक लोगे अभी देखिएगा सुपर मार्केट में तो भाई उसके लिए अलग से 8 और 10 रुपये देने पड़ेंगे। और हम इतने लापरवाह हैं कि हम लोग प्रयास नहीं करते। मैं मैं व्यक्तिगत रूप से अपना बताता हूँ कि मैं हमेशा से कोशिश करता हूँ कि मैं थैले वैले लेकर के जाऊं, और नहीं तो मैं तो पेपर वेपर के पन्नी वन्नी में पेपर में लपेट वपेट करके लाने का प्रयास करता हूं। तो एक निजी कोशिश होनी चाहिए। हाँ, प्लास्टिक इस धरती को दूषित करने में और हम सबकी एक्टिविटी जो है, छोटी छोटी एक्टिविटी बहुत ही वाइटल रोल प्ले करता है। तो आप सब भी कोशिश करिएगा अपने अपने स्तर पे। ओके, एंड अब current affairs में बिहार की बारी है, बिहार के टॉप न्यूज को देखेंगे। और एक बार आप लोग क्या करिए कि session को जल्दी से लाइक कर दो। हाँ, अब 140 बच्चे अभी मुझे क्लास में दिख रहे हैं, एक बार फटाफट से session को लाइक करिए। लाइक में कमी क्यों कर रहे हो आप लोग, मुझे ये सिर्फ बता दो। मजा नहीं आ रहा है पढ़ने का, बकवास करूंगा तो ज्यादा मजा आएगा क्या? एक बार लाइक करो जल्दी से, महज 114 लाइक हमें दिख रहे हैं। साथियों, अब daily current affairs में हम लोग देखेंगे बिहार के न्यूज को। बिहार की पहली न्यूज है सागर कुमार के संदर्भ में। सागर कुमार को स्टूडेंट जूनियर विश्व कप कबड्डी में खेलने के लिए भारतीय टीम में शामिल कर लिया गया है। ईरान में यह आयोजन होने वाला है स्टूडेंट जूनियर विश्व कप कबड्डी का, और उसमें सागर कुमार जो है भाग लेने के लिए जाएंगे। सागर कुमार के बारे में ये प्रभात खबर का आर्टिकल भी है जो आपको शायद अच्छे से नहीं दिख रहा होगा, तो इनके बारे में डिटेल्स हमने यहाँ से शामिल कर लिया है। स्टूडेंट सागर कुमार जो है ना, उनका गांव जो है <laughs> वो इधर ही पड़ता है, मरवाही गांव जो है इसका है, और कहाँ पे स्टूडेंट तो पटना जिले के बख्तियारपुर प्रखंड में पड़ता है। हाँ, इसको आप जानकारी रखेंगे। एंड आगे की जानकारी है कि भारतीय टीम में ईरान में आयोजन होने वाला है, तो उसमें ये शामिल होने के लिए गए हैं। और इससे पहले जो जूनियर इंडिया कैंप लगा था मदुरै में, उसमें भी शामिल हुए थे, सॉरी गांधीनगर में, उसमें भी इनकी ये शामिल हुए थे।
और इसके पहले वो साई के स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया के द्वारा खेलते हुए 2010 में रोहतक में राष्ट्रीय जूनियर चैंपियनशिप में इन्होंने स्वर्ण पदक भी जीता था। तो सागर कुमार के बारे में कुछ बेसिक जानकारी है, एटलीस्ट इतना तो आप नोट ही कर लेना कि ये सागर कुमार का संबंध कबड्डी से है। हाँ, इस पॉइंट को तो आप नोट ही कर लेना। उसके बाद साथियों नेक्स्ट जो जानकारी है एक बहुत ही सुखद जानकारी है, और सुखद जानकारी क्या है कि बिहार का जो पोटेंशियल ऑफ ग्रोथ है वो लगातार भारत के सभी राज्यों में अव्वल बना हुआ सबसे टॉप नंबर पे है। और एस्टरडे यानी कि 27 तारीख को कल जो है बिहार इकोनॉमिक सर्वे को प्रस्तुत किया गया। जो विजय चौधरी है, वही ना अभी हमारे, हाँ विजय चौधरी जाहिर सी बात है, वित्त मंत्री जो है बिहार सरकार में, उन्होंने इकोनॉमिक सर्वे का रिपोर्ट प्रस्तुत किया जिसमें यह बताया कि बिहार का जो इकोनॉमिक ग्रोथ रेट है वो है 10.98%। तो साथियों 10.98% से अगर बिहार की जीडीपी ग्रो कर रही है ना, तो पूरे भारत में सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेश में सबसे तेजी से ग्रो कर रही है। और भारत का जो औसत ग्रोथ है वो 8.68 पूरे भारत का, और उसमें बिहार का है 10.98। तो एक अच्छी जानकारी बिहार के लिए, बिहार दो अंकों के साथ ग्रोथ कर रहा है, टू डिजिट ग्रोथ है बिहार के पास। तो ये जानकारी हमें मिला है इकोनॉमिक सर्वे, और इकोनॉमिक सर्वे स्टूडेंट ये यस्टरडे 27 तारीख को प्रस्तुत किया गया है। और आज का दिन जो है 28 तारीख, आज बिहार में बजट प्रस्तुत किया जाएगा। तो इकोनॉमिक सर्वे का रिपोर्ट आ गया है और मुख्यमंत्री नीतीश कुमार देख रहे हैं खासा खुश हैं। तो इस रिपोर्ट को भी आप जानकारी रखेंगे। और बिहार जो स्टूडेंट अब केवल आंध्र प्रदेश और राजस्थान से पीछे चल रहा है, हाँ, बाकी डेवलपमेंट के मामले में बाकी सबके तो वो लोग वो लोग भी सब आसपास में ही है, तो इसकी भी जानकारी रखेंगे। उसके बाद एक और न्यूज है हमारे सामने साथियों, वह है एक और न्यूज जो हमारे सामने वह है कि मुंगेर के चंदन कुमार ने चौदहवीं एशियन लॉन बॉल चैंपियनशिप में भारत को दिलाया है कांस्य पदक। हाँ, तो इनके बारे में भी नोट कर लेना। चंदन कुमार कहाँ के रहने वाले हैं भाई? मुंगेर जिले के रहने वाले हैं। और मलेशिया में आयोजन अभी हुआ था, उस आयोजन में इन्होंने चौदहवीं एशियन लॉन बॉल चैंपियनशिप में स्टूडेंट भारत को इन्होंने कांस्य पदक दिलाया है, इन्होंने ब्रॉन्ज मेडल दिलाया है। ठीक है, तो आप सभी बच्चे इसे अच्छे से पढ़ लेना। ठीक बात। बाकी चंदन कुमार का पूरी जीवनी यहाँ पे लिखा हुआ, किस गांव से हैं, किस घर से हैं, उनके शिक्षक कौन हैं, गांव वालों ने मिठाई बांटी होगी। ये वही चंदन कुमार हैं, जब बेचारे कभी मेहनत करते होंगे ना तो इनके मोहल्ले वाले, इनके रिश्तेदार कहते होंगे कि क्या कर रहे हो, टाइम पास कर रहे हो, तुम्हारा लड़का कुछ नहीं कर सकता एंड ऑल। और जब आज चंदन कुमार सफल हो गए हैं, चंदन कुमार जब आज सफल हो गए हैं तो अभी इनके घर में लोगों की भीड़ लग गई होगी ना, मिठाई खिलाओ भाई चंदन कुमार के मम्मी पापा को, क्या बच्चे को जन्म दिया इन्होंने, ओह ये बच्चा तो बचपन से वीर था, प्रतिभाशाली था एंड ऑल। तो ऐसा होता है। आप सब भी मेहनत कर रहे हैं ना, तो आप सब जब मेहनत कर रहे हैं तो आपके मम्मी पापा को बहुत टॉर्चर किया जाता होगा। आपके मम्मी पापा से ज्यादा आपके मोहल्ले वालों को दर्द होता होगा, आपकी बेटी इतनी बड़ी हो गई, इसको पढ़ा क्यों रहे, शादी करवा दो, हमने तो करवा दिया।
आप आपके बगल में कोई लड़का अगर छोटा मोटा कोई जॉब उब ले लिया होगा, कहीं पुलिस वुलिस हो गया होगा या कहीं पे कोई जॉब, तो आपको भी ताने मारे जाते होंगे, आपके मम्मी पापा को भी टॉर्चर किया जाता होगा समाज में। लेकिन आप इस बात को जानकारी में रखेंगे कि लंबा संघर्ष चलता है, लंबे प्रयास चलते हैं बड़ी सफलता के पीछे। तो आप बिल्कुल इन सब चीज़ों को अनसुने करना है और केवल और केवल एक एक व्यक्ति का कॉन्फिडेंस आपको चाहिए, अपने परिवार का। साथियों, पूरी दुनिया को जीत सकते हैं जब आपकी फैमिली आपके साथ है, आपका परिवार आपके साथ है। और कुछ नहीं करना, आप अपने परिवार को कन्विंस करिए। इस धरती पे आपका ग्रोथ, आपकी विकास, आपकी सफलता कोई चाहे या नहीं चाहे, लेकिन एक माँ बाप जरूर है जो चाहता है। तो आप जाने अनजाने कई बार क्या करते हैं, अपने मम्मी पापा को समझाने में असफल हो जाते हैं, जिस कारण से उनके साथ आपकी विवाद भी होती है। तो उनको भरोसे में लीजिए, अगर आप उनका भरोसा जीत लिए पूरी दुनिया जीत जाओगे, कोई नहीं रोकेगा। हाँ, और ये प्रैक्टिकल है तब मैं आपको बता रहा हूँ। <laughs> तो हमारा भी बड़ा सहयोग है भाई, हमें हमें भी लोगों का सफर समर्थन मिलता है बिल्कुल। और कुछ नहीं चाहिए आपको, पूरी धरती जीतने के लिए आपको कुछ नहीं चाहिए सिकंदर बनने के लिए अलग से। चलिए तो साथियों, ये थे आज के टॉप न्यूज जिसको हमने यहाँ पे कवर किया। कैसा लग रहा है ये session हमें, आप एक ऑनेस्ट रिव्यू दोगे। और बच्चा आप सभी लोग प्रयास करना रेगुलर रहने का, अपने पढ़ने लिखने वाले साथियों के साथ वीडियो को शेयर कर देना। हाँ, मैं चाहता हूँ मैक्सिमम लोगों तक पहुंचे, और ये तभी संभव है जब आप लोग इसे इंटरेक्ट करोगे, आप लोग इसे करोगे तो। सर 68th में कितना क्वेश्चन लड़ा है आपके current affairs से? 68th में कितने क्वेश्चंस लड़े भाई, जरा कमेंट करके बता दो। जितने क्वेश्चंस थे सारे क्वेश्चन अपने क्लास के हैं, टोटल 100% क्वेश्चन, एक भी इधर उधर नहीं बिल्कुल। चलो तो ये तमाम जानकारी, हाँ एक बार लाइक कर लीजिए जल्दी जल्दी से, एक बार आप लोग लाइक कर लो इसको, हाँ फटाफट से। और अभी session समाप्त नहीं हुआ है, अभी बिल्कुल भी session समाप्त नहीं हुआ है। PDF आपको session का जब खत्म होगा ये क्लास तो आपको मिल जाएगा, आप लोग वहां पे टेलीग्राम पे ज्वाइन कर लेना। हाँ चलिए स्टूडेंट, Unacademy पे आप सब बच्चों के लिए एक बहुत ही शानदार कोर्स है। हाँ, इस कोर्स को आप लोग जाकर के जरूर से जरूर एक बार देखिएगा, क्या कोर्स है आप यहाँ से देख सकते हैं। Unacademy पे अब आपको किसी भी एग्जाम की तैयारी एक अफोर्डेबल प्राइस पे कर सकते हो। हमारे पास आपके लिए है Eklavya batch. Eklavya batch student PT mains दोनों एग्जाम्स के लिए है। तो जो भी बच्चे एग्जाम की तैयारी करना चाहते हैं पूरी तरह से कंप्लीट प्रिपरेशन चाहते हो तो महज चौंतीस सौ उनचालीस रुपये दे करके आज तक, यानी कि 28 तारीख तक ये ऑफर वैलिड है, आप इसमें 20% डिस्काउंट पाओगे। ये ऑफर आज भी वैलिड है, हाँ आज तक सिर्फ 20% डिस्काउंट के साथ आप एकलव्य बैच में बड़ी सी मेंटोरशिप के साथ पूरी टीम के साथ आप यहाँ पे पढ़ाई कर सकते हैं। मैं SK Choudhary आपको इकोनॉमिक्स कराऊंगा, तो इस बैच को आप लोग ले लेना, फटाफट से एक बार ज्वाइन कर लेना। हाँ सर सुनिए, बगल वाले को जलन हो रहा है।
<laughs> किसको जलन हो रहा है? दो पैसे की शायरी मैं बोल के जाऊंगा भाई, दो पैसे की शायरी बोलना है मुझे, तो उसके लिए थोड़ा सा वेट करना होगा ना। राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय महत्व के विषय पे भी कोर्सेज है, इसमें निबंध लेखन पे भी कोर्स है, आप देख सकते हैं। पेपर टू के लिए भी कोर्स पंद्रह सौ निन्यानवे रुपये में, पांडे सर की कोर्स भी सात सौ निन्यानवे रुपये में। तो इन सभी कोर्सेज को आप अनअकैडमी पे परचेज कर सकते हैं। अब दो पैसे की शायरी बोलूंगा और सेशन हमारा समाप्त हो जाएगा। हाँ, दो पैसे की शायरी मैं डेली सेव करके रखता हूं कि मैं दो पैसे की कोई शायरी भी बोलनी होती है। हाँ चलिए, तो सभी बालकों का स्वागत है और थोड़ा सा इंतजार कर लेना, आपको एक्चुअली ये दो पैसे की शायरी बोलना है। <laughs> क्या बात करते हो। चलिए, बेसिकली शायरी नहीं है, मतलब कुछ मोटिवेशन है। जब जीवन में हार जाने का मन करे ना साथियों, जब जीवन में लगे कि आप असफल हो जाओगे या आपको असफल हो जाना चाहिए, आप अपने पीछे मुड़ करके देखना, बहुत सारे लोग हैं जो आपकी सफलता की कामना करते हैं, और खास करके आपके जानने वाले लोग, आपके चाहने वाले लोग, जिनमें आपके परिवार, आपके दोस्त, आपके और भी प्यारे लोग शामिल हो सकते हैं। तो कभी जीवन में हारना नहीं है और आ, आ, हमेशा प्रयास करते रहना है। हाँ, तो यही हमारा आज का जो सुविचार होगा। और आज का जो दो पैसे की शायरी, लेकिन मुझे बोलना था, मजा नहीं आया इसमें। चलिए, 69th के लिए कितना फी देना होगा प्री और मेंस के लिए? अब है 69th के लिए बच्चा देखो, यहाँ पे हमने आपको बताया ही, अभी कितना है, चौंतीस सौ उनचास दिख रहा है ना, उनचालीस, इसमें बीस परसेंट ऑफ कर दो, कितना हो जाएगा, लगभग सत्ताईस अट्ठाईस सौ कोर्स के लगेंगे। चलिए तो स्टूडेंट आज के सेशन को यहीं पे मैं समाप्त कर रहा हूं, और ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में नई जानकारी के साथ। तब तक अपना खूब ख्याल रखिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। हाँ, बाय बाय। और टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन कर लेना, जो लोग अभी रिकॉर्डेड लेक्चर देखेंगे, वहीं पे आपको इसका लिंक, वहीं पे आपको PDF मिल जाएगा इस सेशन का। चलिए, टेक केयर, बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, ख्याल रखिए अपना।